हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। आज हम देखेंगे कि मॉडर्न हिस्ट्री जब भी हम पढ़ने के लिए स्टार्ट करते हैं तो हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं, तो अठारह का जो विद्रोह हुआ था हम वहाँ से मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो हम देखेंगे आज की, पहले देखेंगे कुछ थ्योरी देखेंगे और उसके कुछ एमसीक्यू देखेंगे। तो देखते हैं कि अठारह का विद्रोह, मंगल पांडे जो थे वो किस बटालियन से थे, तो चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री जो है उस रेजिमेंट बटालियन से थे। कौन? तो मंगल पांडे। कौन से बटालियन से थे? बटालियन से थे। इन्होंने क्या किया था, मेरठ मतलब दिल्ली में है मेरठ, वहां पे थे। इन्होंने दो बम बम से जो है इन्होंने दो सैनिकों को, दो सिपाही को जो है उन पे हमला किया था इन्होंने। उस टाइम के जो गवर्नर जनरल थे वह थे आपके कौन? Charles John Canning. कौन थे? चार्ल्स जॉन कैनिंग जो थे उस टाइम के क्या थे, तो आपके गवर्नर जनरल थे। विद्रोह तब शुरू हुआ जब बंगाल सेना के एक सिपाही, एक सिपाही थे जिन्होंने, जिन पे मंगल पांडे ने मेरठ में दो ब्रिटिश अधिकारियों पर हमला किया था बम से। अठारह सौ सत्तावन का जो तत्कालिक कारण था विद्रोह का, वह था आपका चर्बी वाला कारतूस। क्या था? चर्बी वाला कारतूस का प्रयोग आरंभ करना। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान भारत के गवर्नर जनरल आपके कौन थे? तो जॉन कैनिंग थे। आगे देखते हैं अब हम इसके कुछ एमसीक्यू। एमसीक्यू में आपका है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह कहाँ से प्रारंभ हुआ था? तो कहाँ से प्रारंभ हुआ था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह? विद्रोह मेरठ से जो है आप, आपका अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह प्रारंभ हुआ था। तो ऑप्शन सी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है आपका कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो तात्कालिक कारण था वह आपका था चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग आरंभ करना। तो ऑप्शन ए आपका इसका क्या है? राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वह पहला भारतीय सिपाही कौन था जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया था? तो वह मंगल पांडे ही थे जिन्होंने चर्बी वाले कारतूस का जो प्रयोग करने से इनकार कर दिए थे। तो ऑप्शन ए आपका क्या हो गया? आपका इसका राइट आंसर हो गया। और मंगल पांडे को जो है फांसी दे दी गई थी, कब? तो आठ अप्रैल, आठ अप्रैल को जो है इन्हें फांसी दे दी गई थी। आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को जो है इन्हें फांसी दे दी गई थी। तो आपका इसका राइट आंसर क्या है? Option A. Next question है आपका कि मंगल पांडे जिसने अकेले अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह का सूत्रपात किया था, संबंधित थे किस बटालियन से वे संबंधित थे? तो चौंतीसवें नेटिव इन्फेंट्री से वे संबंधित थे। तो ऑप्शन ए आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग जो थे वह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय गवर्नर जनरल थे। तो ऑप्शन बी आपका क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के निम्न में किसने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था? तो किन्होंने दिया था अपना पहला बलिदान? तो मंगल पांडे ने ही दिया था अपना पहला बलिदान। तो ऑप्शन डी आपका इसका राइट आंसर हो गया था। मंगल पांडे को जो है वह आठ अप्रैल आठ अप्रैल अठारह को जो है फांसी की सजा दे दी गई थी। नेक्स्ट है आपका कि अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई थी? तो कब शामिल की गई थी? दिसंबर 1856 में जो है एनफील्ड राइफल शामिल की गई थी। तो ऑप्शन सी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। आगे देखते हैं आपका, आगे आ गया आपका लक्ष्मीबाई। रानी लक्ष्मीबाई का जो मूल नाम है वह क्या था? तो रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम आपका था मणिकर्णिका और इनका जन्म जो है वह कब हुआ था? तो 19 नवंबर 1835 को इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे? तो काशी। काशी कहाँ है? तो बनारस में है। कहाँ है? वाराणसी में है। इनके पिताजी का जो नाम था वो मोरोपंत तांबे था। क्या था? मोनो मोरोपंत तांबे जो है इनके पिताजी का नाम था और इनकी माता का नाम था भगी भागीरथी बाई। क्या नाम था? भागीरथी बाई। और इनके पति का जो नाम था वह था महाराज गंगाधर राव। क्या नाम था? महाराज गंगाधर राव जो है इनके पति का नाम था। हम देखेंगे अब इसके कुछ एमसीक्यू। रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था? तो रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम था मणिकर्णिका। क्या नाम था? मणिकर्णिका जो है रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम था। तो ऑप्शन ए जो है आपका इसका राइट आंसर है। और रानी लक्ष्मीबाई को जो है उनके माता पिता बचपन में उन्हें प्यार से मनु बुलाते थे। क्या बुलाते थे? मनु बुलाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसकी वीरता से प्रभावित होकर ब्रिटिश सैन्य अधिकारी ह्यूरोज ने कहा कि भारतीय क्रांतिकारियों में यह अकेली मर्द है। तो किससे प्रेरित होकर कहा था इन्होंने? प्रभावित होकर लक्ष्मीबाई। तो ऑप्शन सी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट आते हैं कुंवर सिंह। कुंवर सिंह का जो जन्म है वह आपका कब हुआ था? तो 13 नवंबर 1777 को इनकी जन्म हुई थी और इनकी मृत्यु 26 अप्रैल अठारह को हो गई थी, जिन्हें बाबू कुंवर सिंह के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? बाबू कुंवर सिंह के नाम से भी जाना जाता है। अठारह सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान एक नेता और सैन्य कमांडर थे। यह एक क्या थे? अठारह सत्तावन के भारतीय विद्रोह के दौरान यह एक नेता और सैन्य कमांडर थे। उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की कमान के तहत सैनिकों के खिलाफ क्या किया था? सशस्त्र सैनिकों के लिए एक चयनित बैंड का नेतृत्व किया। वह बिहार में अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई के मुख्य आयोजक थे। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में उनके योगदान का सम्मान करने के लिए भारत गणराज्य ने 23 अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को एक स्मारक डाक टिकट जारी किया था। क्या किया था? एक स्मारक डाक टिकट जारी किया था। कब? तो 23 अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। बिहार सरकार ने उन्नीस सौ बिरानवे में वीर कुंवर सिंह को विश्वविद्यालय आरा की स्थापना की। जगदीश चंद्र माथुर का एक नाटक विजय की वेला, विजय का विजय का क्षण कुंवर सिंह के जीवन के उत्तरार्ध पर आधारित है। कौन सा बुक है आपका? नाटक है या ये कौन सा है? जगदीश चंद्र माथुर का एक नाटक है। कौन सा? तो विजय की वेला, विजय का क्षण। उनका उल्लेख सुभद्रा कुमारी चौहान की कविता झांसी की रानी में भी किया गया है। किसमें किया गया है? झांसी की रानी एक कविता है। किनका है? तो यह कविता है सुभद्रा कुमारी चौहान का। उनके इस कविता में भी जो है इनकी चर्चा किया गया है। नेक्स्ट है आपका कि जगदीशपुर के राजा कौन राजा थे? तो कौन थे भाई? कुंवर सिंह थे। तो ऑप्शन डी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अठारह का विद्रोह नेतृत्व बिहार में किसने किया था? तो बिहार में जो अठारह का विद्रोह का जो नेतृत्व हुआ था वह कुंवर सिंह ने किया था। किन्होंने किया था? कुंवर सिंह ने किया था। तो ऑप्शन बी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आगे है आपका कि अठारह के विद्रोह में कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व नाना साहेब ने किया था। नाना साहेब का असली नाम क्या था? धोनू पंत था। क्या था? धोनू पंत था। वे क्या थे? दिग्गज पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र थे। क्या थे? दत्तक पुत्र थे। कानपुर में विद्रोह जून अठारह के आसपास शुरू हुआ था। इस विद्रोह में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के करीब सात हज़ार सैनिक शामिल थे। कितने सैनिक शामिल थे? तो सात हज़ार सैनिक जो थे इसमें शामिल थे। और नाना साहेब के नेतृत्व में जो है विद्रोही सैनिकों ने तेईस जून अठारह को ब्रिटिश सेना पर क्या किया था? बड़ा हमला किया था। अठारह के कुछ जो है विद्रोह के कुछ और नेता को हम देखेंगे। दिल्ली से कौन थे? तो जनरल वक्त खां, लखनऊ से बेगम हजरत महल और बरेली से खान बहादुर। बिहार से कौन थे? कुंवर सिंह। फैजाबाद से थे आपके मौलवी अहमद अहमद उल्लाह। कौन थे? मौलवी अहमदुल्ला। और झांसी से रानी लक्ष्मीबाई। इलाहाबाद से लियाकत अली थे। आगे है आपका कि अठारह के विद्रोह में कानपुर में सैनिकों का नेतृत्व किसने किया था? तो किसने किया था आपका? नाना साहेब ने किया था। तो ऑप्शन डी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अठारह में अंग्रेज़ी साम्राज्य के विरुद्ध पंजाब में किसने सशस्त्र विद्रोह किया था? तो किसने किया था? नामधारी सिखों ने किया था। किसने किया था? नामधारी सिखों ने किया था। ऑप्शन ए आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेगम हजरत महल ने अठारह के विद्रोह का नेतृत्व जो है वह निम्नलिखित में से किस शहर से किया था? तो बेगम हजरत महल जो है वह अठारह के विद्रोह का नेतृत्व जो है वह लखनऊ से की थी। कहाँ से की थी? लखनऊ से की थी। तो ऑप्शन ए आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। आगे देखेंगे, अगला क्वेश्चन है कि अठारह के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा था? तो सबसे महत्वपूर्ण तत्व था आपका हिंदू मुस्लिम एकता। क्या था? हिंदू मुस्लिम एकता जो है ये सबसे महत्वपूर्ण तत्व था। तो ऑप्शन डी आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह का विद्रोह दमन के बाद भारतीय फौज भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है। कौन सा संबंधित है? तो पील आयोग। कौन सा संबंधित है? पील आयोग। तो ऑप्शन बी आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया। ऑप्शन बी आपका इसका क्या हो गया? राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अठारह के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा, लिखा था? किसने लिख किया था? तो आपका मिर्जा गालिब जो है उन्होंने लिखा था, तो या फिर देखा था, उर्दू कवि थे, इन्होंने देखा था मिर्जा गालिब ने। तो ऑप्शन सी आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है आपका कि निम्नलिखित में से कौन अठारह के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? तो सबसे कट्टर दुश्मन थे आपके मौलवी अहमदुल्ला शाह। कौन थे? मौलवी अहमद अहमदुल्ला शाह जो थे वो सबसे बड़े कट्टर दुश्मन थे। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन ए जो आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अठारह का विद्रोह मुख्यतः किस कारण से असफल रहा? तो अठारह का जो विद्रोह है मुख्यतः हिंदू मुस्लिम एकता की कमी के कारण जो है यह असफल रहा। तो ऑप्शन ए आपका इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निम्नलिखित में से किसने अठारह के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी थी? तो एक षड्यंत्र की जो संज्ञा दी थी वो दी थी आपके जेम्स आउट्रम व डब्ल्यू टेलर ने। किसने दी थी? जेम्स आउट्रम व डब्ल्यू टेलर ने। तो ऑप्शन ए आपका क्या हो गया इसका राइट आंसर हो गया।